दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, हमेशा की तरह आपका फिर से स्वागत है इस यूट्यूब चैनल पे। Fan code E C S T ten Malta की जो मैच है O V R versus M T D के बीच की मैच की तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स मैं आपको दिखाने वाला हूँ, जिससे कि आपको अच्छे खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो को शुरू करने में से पहले देख सकते हैं इन दोनों के बीच लगातार दो घंटे के अंतर से दो मैचेस हैं, तो ये वीडियो दोनों मैचेस के लिए रहेगा दोस्तों। लेकिन अभी हमें पहले मैच पर क्लिक करनी है और अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो आपको नीचे क्रिएट अ टीम का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पे क्लिक करनी होगी। लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे मैं माई टीम पे जाके एक एक करके आपको एडिट करके दिखाता जाऊँगा किस किस को लेना है, किस किस को नहीं लेना है और कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों फिर से एक बार वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब तो कर ही लीजिए, साथ साथ बेल आइकॉन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे, आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते बिना किसी देर के माई टीम पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले अगर देखेंगे तो यहाँ पर तीन जो कीपर है जो प्लेइंग इलेवन में शामिल रहे हैं, एच जेरिक्स, उसके अलावा एस पटेल और सी पालमेर। यहाँ पे मैं अभी फ़िलहाल एच जेरिक्स के साथ ही जाऊँगा, बाकी किसी और के साथ नहीं जाऊँगा क्योंकि इनका परफॉर्मेंस सबसे ज़्यादा बढ़िया है। बैटिंग की बात करें तो ए साथी के साथ जाऊंगा, के जॉनसन के साथ जाऊंगा, जे केबल के साथ जाऊंगा और ई थॉमस के जाऊंगा। दोस्तों जे केबल अच्छे प्लेयर है, हाँ परफॉर्मेंस अभी तक इतना अच्छा नहीं रहा है उनका, लेकिन टीम में ज़रूर ले सकते हैं, आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। ऑलराउंडर्स की अगर बात करें तो यहाँ पे आपके पास फिर से यहाँ पे भी कुछ ऑप्शंस है, लेकिन सबसे बेस्ट जो तीन ऑलराउंडर है, एम नज़ीर है, डी मार्क्स है और पी लॉरेंस है। तो इस तरह से तीनों को मैं इस टीम में शामिल करूँगा। इसके अलावा जो जो प्लेयर है यहाँ पे ऑलराउंडर्स में प्लेइंग इलेवन में भी शामिल है, लेकिन इनका परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं रहा है जितना हमें चाहिए, तो इसीलिए मैं इन तीनों के ही साथ जाऊंगा, बाकी किसी और के साथ नहीं जाऊंगा। अगर गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं पी घोष को मैं इस टीम में ले रहा हूँ, एफ नईम को इस टीम में ले रहा हूँ और आर जेकब को भी इस टीम में ले रहा हूँ। इस बार मैं तीन ही गेंदबाज लूँगा, लेकिन हो सकता है अगली दो टीमों में कुछ ना कुछ चेंजेस मैं करूँ और आपको और भी अच्छे अच्छे टीमें दूँ। ये तो टीम काफ़ी बेहतर है, लेकिन और दो टीमें मैं आपको देने वाला हूँ जिससे भी आपको अच्छे खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग जीत सकते हैं। अभी फ़िलहाल हमारी पहली टीम तो बन चुकी है। नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए दोनों ज़बरदस्त प्लेयर है, ये साथी और के जॉनसन, दोनों का परफॉर्मेंस काफ़ी लाजवाब रहा है दोस्तों। अब एक बार टीम प्रीव्यू करते हैं। सबसे पहले एच जेरिक्स को मैं इस टीम में ले रहा हूँ एज अ विकेट कीपर, बाकी किसी और को नहीं लूँगा। अगर बैटिंग की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं ए साथी, उसके बाद ई थॉमस, के जॉनसन और सी केबल। तो इस तरह से चार बैट्समैन मैं इस टीम में लूँगा जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। इसके अलावा तीन ऑलराउंडर है, एन एम नज़ीर, डी मार्क्स और पी लॉरेंस। इस तरह से तीन allrounders P Ghosh, F Naeem, R Jacob, तीन अच्छे खासे गेंदबाज। कुल मिला के टीम टीम तो काफ़ी अच्छी बनी है, काफ़ी बेहतरीन बनी है। ऑफकोर्स आप इसे ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, ऑफकोर्स आप इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं। दोनों लीगों के लिए आपको इस टीम को यूज़ करना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होने वाला है। इससे आप ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं, अच्छे खासे अर्निंग भी कर सकते हैं। दोस्तों मोस्टली अगर आप इसको एक ही टीम लीग लगाते हैं तो मोस्टली सिर्फ ग्रैंड लीग लगेगा, स्मॉल लीग मत लगेगा। हाँ, फिर भी अगर आप एक ग्रैंड लीग के बाद स्मॉल लीग लगाना चाहें तो ज़रूर लगा सकते हैं। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो ये साथी और के जॉनसन दोनों बेस्ट बैट्समैन है और काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस है। ओवरऑल अगर देखें तो काफ़ी अच्छे रन बन रहे हैं इनके बल्ले से, तो आप ज़रूर इन दोनों के साथ जा सकते हैं। एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन इनको चूज़ कर सकते हैं। कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम बन चुकी है। इसे क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई। दूसरी टीम की बात करें तो दो कीपर के साथ मैं जा रहा हूँ, एस पटेल और एच जेरिक्स। इसके अलावा दो कीपर के अलावा मैं किसी और कीपर को नहीं लूँगा। बैटिंग की बात करें तो यहाँ पे ऑफकोर्स एक बैट्समैन कम करूँगा, के जॉनसन को लूँगा, सी विज, विज, विजिलॉन को लूँगा, इसके अलावा ई थॉमस को भी लूँगा। तो यहाँ पे एक चेंज मैंने और कर दिया है दोस्तों। ए साथी को मैंने ड्रॉप किया है, थोड़ा रिस्की है लेकिन फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो डी मार्क्स है, एम नज़ीर है और जे हिराची। यहाँ पे भी मैंने एक और चेंज किया है, पी लॉरेंस के जगह पे जे हिराची को लिया है। हाँ, परफॉर्मेंस इनका इतना अच्छा नहीं रहा है, एक ही मैच में अच्छा परफॉर्मेंस रहा है, बाकी चार पाँच मैचेस में इनका परफॉर्मेंस काफ़ी ख़राब रहा है। फिर भी अगर आप एक आध टीम में ले सकते हैं तो ज़रूर ले लीजिएगा, हो सकता है ये अच्छा परफॉर्मेंस कर दे और आपको काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं। तो इसीलिए मैंने इनको एक साथ इस टीमों में तीनों को ले लिया। गेंदबाजी पर चलते तो एफ नहीम है, पी घोष को लिया है और यहाँ पे एस अरीफ को भी इस टीम में ले रहा हूँ। तीनों अच्छे खासे गेंदबाजों को वापस मैंने लिया है। हाँ, तो कुल मिला के टीम तो हमारी बेहतरीन बन चुकी है, दूसरी भी टीम। लेकिन दोस्तों अब कैप्टन और वाइस कैप्टन देखना है हम किससे बना सकते हैं, तो इसके लिए नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे मैं पहली टीम में, यहाँ पे दूसरी टीम में एच जेरिक्स को कैप्टन बना रहा हूँ। काफ़ी ज़्यादा लोगों ने इनको पसंद दी है और हम भी इनको ज़रूर बनाएंगे। और एम नज़ीर को वाइस कैप्टन बनाएंगे। ये भी काफ़ी बेहतरीन प्लेयर है दोस्तों, ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। एक बार टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे शुरुआत से ही मैंने चेंजेस कर दिए। एच जेरिक्स के साथ साथ एस पटेल को भी इस टीम में लिया है एज अ विकेट कीपर, यानी दो कीपर के साथ जा रहा हूँ। अगर बात करें सी विलो विजलोन को ले रहा हूँ, ई थॉमस को ले रहा हूँ और इसके अलावा के जॉनसन को भी ले रहा हूँ। तो ये तीन अच्छे खासे बैट्समैन मैं यहाँ पर ले रहा हूँ, J Hirachi, D Marks, M Nazir. इस तरह से तीन अच्छे खासे ऑलराउंडर भी मैंने इस टीम में ले लिए। तो एफ नईम, पी घोष और एस अरिफ, इस तरह से तीन अच्छे खासे गेंदबाज है। यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी अच्छी टीम लग रही है, संतुलित भी टीम लग रही है। तो आप इसे सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करें तो ज़्यादा बेटर है, लेकिन फिर भी अगर आप स्मॉल लीग के लिए, ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो अच्छा ही रहेगा, क्योंकि स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना थोड़ा रिस्की है, थोड़े रिस्की प्लेयर मैंने लिए तो इसीलिए सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूँगा। अगर आप फिर भी लगाना चाहें तो स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। कैप्टन की बात करें तो जे एच हेरा जेरिक्स को इस टीम का कैप्टन और डी एम नज़ीर को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों के दोनों बेस्ट है दोस्तों और आपको काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं पूरी सीरीज़ में अभी तक और आपको अच्छा खासे पॉइंट दिला सकते हैं, डबल पॉइंट दे सकते हैं। H Jerix as a wicket keeper आपको बैटिंग, स्टंपिंग, रनआउट में भी पॉइंट देंगे और बैटिंग में तो पॉइंट ज़रूर देंगे ही। इसके अलावा एम नज़ीर बैटिंग और बॉलिंग दोनों में पॉइंट देंगे, तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होने वाला है। इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन मैंने बनाया। फिर से कहूँ दोस्तों तो आप इसे सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए ना ही यूज़ करें तो बेटर है। लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि स्मॉल लीग के भी लायक है ये टीम तो आप ज़रूर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हंड्रेड परसेंट ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। इस टीम को भी अभी फ़िलहाल क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई है। तीसरी टीम मैंने थोड़ी और भी हटके बनाई है, एच जेरिक्स को वापस ले लिया है, बाकी किसी और को मैं इस टीम में नहीं लूँगा। बैटिंग में मैं चार बल्लेबाजों के साथ जाऊँगा, ए साथी को वापस ले लिया, के जॉनसन को ले रहा, सी यूनियस को अब तक एक भी टीम में नहीं ले पाया था उनको ले लूँगा, और चौथे जो ई थॉमस को भी मैंने वापस यहाँ पे ले लिया। तो कुल मिला के चार बल्लेबाज मेरे पास हो चुके हैं, जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। ऑलराउंडर में ऑफकोर्स एक ऑलराउंडर मैं कम ले रहा हूँ, एम नज़ीर को इस टीम में से ड्रॉप करा, डी मास्क और पी लॉरेंस को ही इस टीम में लूँगा, बाकी किसी और को नहीं लूँगा। गेंदबाजी पर चलते तो फिर से यहाँ पर मेरे पास चार ऑप्शन रहने वाले, पी घोष को लूँगा, एफ नईम को लूँगा, एम कुमारन को लूँगा और यहाँ पे चौथे जो है एस एस अरिफ को भी इस टीम में शामिल करूँगा। तो चार गेंदबाज, चार बैट्समैन, दो ऑलराउंडर और एक कीपर, इस तरह से मेरी ये टीम बनने वाली है। तो कुल मिला के ये भी टीम अच्छी खासी बनने वाली है। फिर से नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं के जॉनसन के साथ जाऊँगा एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन डी मार्क्स के साथ जाऊंगा। दोनों प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं दोस्तों, पर पता नहीं डी मार्क्स को काफ़ी कम परसेंटेज मिले एज अ कैप्टन या वाइस कैप्टन, और के जॉनसन को भी एज अ कैप्टन आठ परसेंट के करीब ही मिले हैं, लेकिन यही हमारा फ़ायदा हो सकता है दोस्तों। टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले एच जेरिक्स को इस टीम में लूँगा, उसके अलावा चार बैट्समैन मेरे पास है, ए साथी, सी यूनिस, ई थॉमस, के जॉनसन, चार बैट्समैन, उसके बाद दो ऑलराउंडर डी मार्क्स और पी लॉरेंस। अगर गेंदबाजी में भी चार गेंदबाज की बात करता हूँ मैं, M Kumaran, P Ghosh, S Arif और एफ नईम। तो इस तरह से काफ़ी अच्छी और संतुलित टीम लग रही है और सभी प्लेयर है मेरे पास, ऑलराउंडर है, बैट्समैन है, कीपर है, गेंदबाज है, सभी कुछ है मेरे पास, जिससे कि आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आपको ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, अच्छे खासे अर्निंग तो पक्का कर ही सकते हैं। तो ऑफकोर्स आपको बता दूँ कि जॉनसन को इस टीम का कैप्टन और डी मार्क्स को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों बेस्ट है दोस्तों, एक अच्छा खासा बैट्समैन है, अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से बैटिंग कर सकता है, तो एक अच्छा खासा ऑलराउंडर है जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको फ़ायदा करा के दे सकता है। तो अगर आप चाहें तो दोस्तों डी मास को कैप्टन और के जॉनसन को वाइस कैप्टन इस तरह से भी बना सकते हैं। या फिर अगर तीन से ज़्यादा टीमें लगाते हैं तो कहीं ना कहीं डी मास को भी आप कैप्टन बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। तो काफ़ी अच्छी टीम बनी है। ऑफकोर्स दोस्तों इस टीम को आपको ग्रैंड लीग के लिए तो यूज़ करना ही है। अगर आप चाहें तो इसे स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर एक ही लीग लगाते हैं तो फिर से कहूँगा सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ मत कीजिएगा, क्योंकि थोड़ा रिस्की टीम ये भी है। लेकिन रिस्क लेना ग्रैंड लीग में काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है, क्योंकि ग्रैंड लीग में अगर हमारे रिस्की प्लेयर अगर चल जाते तो हमारे ग्रैंड लीग जीतना पता ही रहता है। लेकिन स्मॉल लीग में ऐसा नहीं रहता दोस्तों, रिस्क लेके नहीं चलता, क्योंकि हमारे पूरे पैसे दाव पे लगे रहते हैं, पूरे पैसे या तो जाते हैं या फिर कुछ अच्छी अर्निंग होती है। लेकिन ग्रैंड लीग का वैसे नहीं दोस्तों, टीम अच्छी पड़ जाए तो हमें ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं, या फिर हमारे पैसे कम से कम वापस तो आ ही जाते हैं। तो इसीलिए ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए ना ही करें तो बेटर है। फिर भी आ, आप करना चाहें तो कर सकते हैं। इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, अगर आपको लगता है इन तीनों टीमों में कुछ चेंजेस करने चाहिए या फिर आपको लगता है कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं, तो आप ज़रूर चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, ज़्यादा चेंजेस करने जाएंगे तो थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। I hope आपको मेरी तीनों टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे, आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। साथ ही साथ टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पर जाके उसे ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो आपको बता सकूँ किसे ड्रॉप किया गया और उसकी जगह पर आप किसको ले सकते हैं, या कुछ और अपडेट रहते हैं तो वो भी मैं आपको बता सकता हूँ। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद और गुड बाय।